नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube channel Arjun teach point में स्वागत है। आज मैं आपके सामने हिंदी व्याकरण लेकर आया हूँ, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है आपके एग्ज़ाम के लिए। ये आपका चाहे दसवीं के एग्ज़ाम हो, चाहे बारहवीं के एग्ज़ाम हो, ये सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है। इसलिए मेरे वीडियो को अंत तक देखिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। देखिए, लिंग लिंग आपको पता होगा दोस्तों, लिंग क्या कहते हैं? तो जो नर या पुरुष होने का बोध कराता है उसे लिंग कहते हैं। ठीक है, ये लिंग जो है हिंदी में दो लिंग होते हैं। आपको पता होगा हिंदी में दो लिंग होते हैं और संस्कृत में कहा जाए तो तीन लिंग होते हैं और अगर इंग्लिश में बात कहा जाए तो चार लिंग होते हैं। इंग्लिश में चार लिंग कौन कौन होते हैं? तो होता है कौन कौन? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग और नपुंसक लिंग। Common gender, feminine gender, masculine gender और न्यूट्रल जेंडर। उसमें बहुत सुविधा होती है कि हम लोग मास्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन और न्यूट्रल को पहचान लेते हैं। संस्कृत में भी आसानी से पहचान लेते हैं पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। पुरुष को पुल्लिंग, स्त्री को स्त्रीलिंग और निर्जीव को नपुंसकलिंग। लेकिन हिंदी में दो ही लिंग होते हैं, जिससे समस्याएँ होती है, लेकिन खैर वो समस्या आपकी आसान होने वाली है। लिंग दो प्रकार के हिंदी में होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। तो आइए कुछ बीच बीच में व्याख्या करके हम बता देंगे कि लिंग को कैसे पहचानेंगे। अब देखिए, क्वेश्चन नंबर पहला में क्या है? तो पहला में है पूजा। पूजा का लिंग निर्णय करें। तो आपको तो पता है पूजा किसी लड़की का नाम है, तो ये पूजा क्या होगी? स्त्रीलिंग होगी। ठीक है। नेक्स्ट, फल का लिंग निर्णय करें। तो देखिए फल, जितने भी फल का नाम होते हैं वो पुल्लिंग होते हैं। अपवाद में स्त्रीलिंग भी होते हैं। जैसे देखिए, पुरुष को तो पुल्लिंग आप लोग जानते ही हैं और स्त्री को स्त्रीलिंग जानते हैं। अब आ गया नेक्स्ट जो पुल्लिंग और मतलब जैसे अगर पुरुष है तो पुल्लिंग, स्त्री है तो स्त्रीलिंग। लेकिन जो अगर निर्जीव पदार्थ है तो उसे कैसे पहचानेंगे? तो कुछ कुछ बातें हैं। देखिए कुछ बात है, एक है जी, फिर क्या है घी, फिर क्या है दही, फिर क्या है मही, फिर क्या है मोती, फिर क्या है पानी। जी, घी, दही, मही, मोती, पानी, ये छह शब्द है। जी, घी, दही, मही, मोती, पानी, ये छयों को छयों पुल्लिंग है दोस्तों। छयों को छयों क्या है? पुल्लिंग है।
मतलब जिसके अंत में ई आवे, जी ई, घी ई, दही ई, मही ई, टोकरी ई, तो जिसके अंत में ई आवे और निर्जीव पदार्थ हो, क्या हो? निर्जीव मतलब जान उसमें नहीं हो, अप्राणीवाचक हो, तो सभी के सभी ई वाला को स्त्रीलिंग कहते हैं। अपवाद में ये छः छोड़कर, जी घी दही मही मोती पानी जो है पुल्लिंग है, बाकी ई आवेगा तो क्या है? स्त्रीलिंग। जैसे में देखिए कि कड़ाही ई आ रहा है तो स्त्रीलिंग, पगड़ी ई आ रहा है स्त्रीलिंग, टोकरी क्या आ रहा है? स्त्रीलिंग, लकड़ी क्या होगा? स्त्रीलिंग, ई आ रहा है सब में। लेकिन जी घी दही मही अगर घी कह दे तो ये पुल्लिंग होगा, क्योंकि ये अपवाद में छः है। तो आइए फल का नाम, फल का लिंग निर्णय करें। फल क्या है? तो फल का नाम पुल्लिंग होता है, लेकिन अपवाद में जैसे नाशपाती ई आ रहा है तो नाशपाती क्या होगा? स्त्रीलिंग। तो फल का लिंग निर्णय क्या हो गया? पुल्लिंग। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, ये वाला स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा ताकि आपको आगे समझाने में सुविधा हो। क्या है देखिए, शिक्षा का लिंग निर्णय करें। शिक्षा क्या है? तो आ, अंत में आ आवे तो भी स्त्रीलिंग होता है, तो शिक्षा क्या होगा? स्त्रीलिंग। देवनागरी का लिंग निर्णय करें। देवनागरी ई शब्द भी अंतिम में स्त्रीलिंग होता है। वन का लिंग निर्णय करें। वन अन शब्द ये भी क्या है? ये क्या है? पुल्लिंग है। वन क्या है दोस्तों? पुल्लिंग है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, डिबिया का लिंग निर्णय करें। तो डिबिया जो है वो स्त्रीलिंग होता है। डिबिया, खटिया, बुढ़िया, ये सब क्या है? स्त्रीलिंग है। सेठ का लिंग निर्णय करें तो सेठ क्या है? पुल्लिंग। सेठ हो गया, साहूकार हो गया, मतलब ये आपको सेठ से पते चल रहा है सेठ का स्त्रीलिंग क्या होगा? सेठानी। तो सेठ क्या है? पुल्लिंग। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट, बुढ़ापा। बुढ़ापा क्या है दोस्तों? तो बुढ़ापा भी पुल्लिंग है। खीर का लिंग निर्णय करें तो खीर क्या है? स्त्रीलिंग। पीपल का लिंग निर्णय करें तो पेड़ के नाम पुल्लिंग होते हैं। अपवाद में स्त्रीलिंग कौन? तो इमली का पेड़। अब आइए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हिंदी का लिंग निर्णय करें। हिंदी ई आ रहा है, क्या होगा दोस्तों? स्त्रीलिंग। गोदावरी, गोदावरी री ई, नदी का नाम क्या होता है? स्त्रीलिंग, ई भी आ रहा है। ईख का लिंग निर्णय करें तो ईख खा आ रहा है, ये भी क्या होगा? स्त्रीलिंग।
कचौड़ी, कचौड़ी, ई, ई आ रहा है दोस्तों, तो ई वाला क्या होगा? स्त्रीलिंग। ई, ई जितने भी शब्द होंगे अप्राणीवाचक होंगे वो सभी के सभी स्त्रीलिंग, सिर्फ कौन छोड़कर? जी, घी, दही, मही, रोटी, मोटी, मोती और पानी, ये सभी को छोड़कर ये सब पुल्लिंग है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सजावट, आवट, घुमावट, आवट, तो आवट शब्द भी क्या होता है? स्त्रीलिंग। नेक्स्ट देखिए गेहूं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या है? गेहूं। गेहूं शब्द क्या है? तो अनाज के नाम पुल्लिंग होते हैं, बशर्ते कुछ कुछ स्त्रीलिंग। गेहूं क्या है? पुल्लिंग है। जो ई वाला रहेगा अनाज के नाम वो क्या होगा? स्त्रीलिंग। प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा क्या है? स्त्रीलिंग। सूर्य का लिंग निर्णय करें, सूर्य क्या है? पुल्लिंग है। सूर्य क्या है दोस्तों? पुल्लिंग है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, धर्मशाला, धर्मशाला क्या है दोस्तों? तो स्त्रीलिंग है। देवनागरी, देवनागरी ई आ रहा है, ये क्या होगा? स्त्रीलिंग। लौंग का लिंग निर्णय करें, लौंग क्या है दोस्तों? स्त्रीलिंग। मसाला का नाम स्त्रीलिंग होते हैं। नेक्स्ट देखिए question number twenty two, question number बाईस, लेन देन का लिंग निर्णय करें, तो लेन देन दो शब्द अगर चलता है तो उसमें क्या होगा? वो पुल्लिंग होगा। छवि, छवि, छवि ई आ रहा है, तो ई आ रहा है तो क्या होगा? ये स्त्रीलिंग। देखिए दही, देखिए दही ई आ रहा है, तो ई आ रहा है तो आपको पता है कि अपवाद में कौन कौन? जी, घी, दही, मही, रोटी, मोती, पानी, ये छह को क्या है? पुल्लिंग है। तो दही भी उसी अपवाद में है, तो दही ई होने के बावजूद पुल्लिंग है, ई काहे कि अपवाद में है। एकादशी, दसी ई आ रहा है, ई क्या होगा? स्त्रीलिंग। तेल का लिंग निर्णय करें तो तेलहन पदार्थ पुल्लिंग होते हैं। तेलहन क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। अपवाद में ई वाला आएगा तो क्या होगा? स्त्रीलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, घबराहट, अभी बताएँ घबराहट, घुमावट, ये सब क्या होगा? स्त्रीलिंग। बाजरा, बाजरा अनाज के नाम क्या होते हैं दोस्तों? पुल्लिंग होते हैं। अब मकई स्त्रीलिंग होगा। सब्जी का लिंग निर्णय करें, सब्जी ई आ रहा है, ये क्या होगा? स्त्रीलिंग। ठीक है दोस्तों। कल्पना, कल्पना किसी का नाम है, ये क्या होगा? स्त्रीलिंग। फिर नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, फाल्गुन का लिंग निर्णय करें, फागुन त्यौहार के नाम क्या होगा? पुल्लिंग।
देखिए लोहा, जितने भी खनिज पदार्थ होते हैं वो स्त्रीलिंग होते हैं, बशर्ते कुछ छोड़ करके। क्या? तो लोहा, सोना, ये सब पुल्लिंग होंगे। सॉरी, जितने भी खनिज पदार्थ होते हैं वो क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। जैसे लोहा, सोना पुल्लिंग हुआ, लेकिन वही कहा जाए चांदी, तो चांदी क्या हो गया? स्त्रीलिंग। चांदी अपवाद में हो गया। कमल नयनी का लिंग निर्णय करें। कमल नयनी, नयनी, नी, ई, नी, ई आ रहा है तो क्या हो गया? स्त्रीलिंग। सोमवार का लिंग निर्णय करें, सोमवार क्या होगा? पुल्लिंग होगा। फिर देखिए पंजाबी, ई आ रहा है, क्या हो गया? स्त्रीलिंग। मंगल का लिंग निर्णय करें, मंगल क्या हो गया? पुल्लिंग। सिर का लिंग निर्णय करें, सिर क्या हो गया? पुल्लिंग। आगे देखिएगा थर्टी एट क्वेश्चन नंबर क्या कहता है? अध्यक्षा, आपको पता है अध्यक्षा, अध्यक्ष से बना अध्यक्षा, अध्यक्ष पुल्लिंग शब्द है और अध्यक्षा क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है, तो अध्यक्षा स्त्रीलिंग। पानी, पानी क्या है आपको बताया? जी, घी, दही, मही, रोटी, मोती, पानी। तो ये ई वाला जो है ये पुल्लिंग है, और बाकी इतना छोड़ा करके जितने भी अंत में ई आवे और अप्राणीवाचक है वो सब का सब क्या है? स्त्रीलिंग है। तो पानी पुल्लिंग है क्योंकि पानी क्या में है? अपवाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कपड़ा पुल्लिंग है। आत्मा, आत्मा स्त्रीलिंग है। छात्रावास पुल्लिंग है। छात्रावास क्या है दोस्तों? पुल्लिंग है। नेक्स्ट देखिए, परीक्षा का लिंग निर्णय करें। परीक्षा क्या है? स्त्रीलिंग है। जल का लिंग निर्णय करें। अभी बताएँ पानी क्या है उधर दोस्तों, उधर बताएँ पानी क्या है? पुल्लिंग है। पुस्तक का लिंग निर्णय करें। पुस्तक क्या है? स्त्रीलिंग। दहेज, दहेज क्या है? स्त्रीलिंग। आगे देखिए फोर्टी सेवन, आचरण, आचरण क्या है दोस्तों? पुल्लिंग है। क्या आचरण? पुल्लिंग। देखिए क्या है? जी, अभी बताए हैं जी, घी, दही, मही, रोटी, मोटी, मोती, पानी। तो जी, जी क्या हो गया? पुल्लिंग हो गया। हिंदी के में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? तो बताएँ शुरू में पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। हिंदी में कितने लिंग होते हैं? दो लिंग होते हैं। पवन का लिंग निर्णय करें। पवन क्या होगा? पुल्लिंग।
आम का लिंग निर्णय करें। आम आपको बताएँ फल का नाम क्या होता है? पुल्लिंग, लेकिन कुछ कुछ स्त्रीलिंग, जैसे नाशपाती क्या होगा? स्त्रीलिंग, लेकिन आम क्या होगा? पुल्लिंग। पूर्णिमा का लिंग निर्णय करें। पूर्णिमा क्या है? स्त्रीलिंग। चिड़िया, चिड़िया क्या है? स्त्रीलिंग, चिड़िया स्त्रीलिंग। तोता, तोता क्या है? पुल्लिंग है। देखिए ऐसा पक्षी का नाम जिससे ये नहीं पता चले कि पुरुष होता है कि स्त्री होता है, तो उसे पुल्लिंग समझा जाता है। सोना, बताएं कि खनिज पदार्थ का नाम क्या होगा? पुल्लिंग होगा, सिर्फ चांदी को छोड़कर, चांदी अपवाद में है क्योंकि चांदी ही आ रहा है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 56, हिमालय, हिमालय क्या है? तो पहाड़ का नाम पुल्लिंग होते हैं। प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा क्या है? स्त्रीलिंग। सागर, सागर क्या है? पुल्लिंग। सागर क्या है दोस्तों? पुल्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 59, अग्नि, अग्नि ई आ रहा है, क्या होगा? स्त्रीलिंग। पाठशाला, पाठशाला क्या होगा? स्त्रीलिंग। रुपया, रुपया पुल्लिंग, रुपया क्या होगा? पुल्लिंग। आगे देखिए देश का लिंग निर्णय करें, देश क्या होगा? पुल्लिंग होगा। भोजपुरी ई आ रहा है तो क्या होगा? स्त्रीलिंग। आगे देखिए सेनापति, सेनापति कौन है? तो पुरुष जाति का बोध कराता है, ठीक है, प्राणीवाचक ना है, अप्राणी नहीं है, तो क्या होगा? पुल्लिंग। उल्लास पुल्लिंग। लोटा पुल्लिंग। खीर, क्वेश्चन नंबर 67 में देखिए खीर, खीर क्या होगा? स्त्रीलिंग। अमावट, घुमावट, घबराहट क्या होगा? स्त्रीलिंग। पता, पता, पत्ता है तो क्या होगा? पुल्लिंग। नेक्स्ट देखिए और रात, रात क्या है? स्त्रीलिंग। संसार, संसार क्या है? पुल्लिंग। अब आ गया फिर वही चीज, जी, घी, दही, मही, रोटी, मोती, पानी, मोती, मोती, तो मोती ई है लेकिन ये अपवाद वाला है, इसलिए ये क्या होगा? पुल्लिंग। और रविवार क्या होगा? पुल्लिंग। भूख, भूखा आवेगा तो क्या होगा? स्त्रीलिंग।
फागुन त्यौहार का नाम पुल्लिंग। लोहा खनिज का नाम पुल्लिंग। चटाई, चटाई ई आ रहा है, क्या होगा? स्त्रीलिंग। क्या होगा दोस्तों? स्त्रीलिंग। आगे देखिए अठहत्तर में महापुरुष, पुरुष है पुल्लिंग। अश्विनी, अश्विनी ई आ रहा है, क्या होगा? स्त्रीलिंग। गंगा नदी का नाम है स्त्रीलिंग। चावल अनाज का नाम है पुल्लिंग। पर्णकुटी, पर्णकुटी टी ई आ रहा है, क्या होगा? स्त्रीलिंग। बेटा ये तो आपको पता ही है पुल्लिंग होगा। पीपल पेड़ का नाम पुल्लिंग। कोख खा रहा है स्त्रीलिंग, खावे से स्त्रीलिंग। ग्वालिन, ग्वालिन ये तो पते चल रहा है कि ग्वाला से ग्वालिन बना है स्त्रीलिंग। अशोक, अशोक तो पता ही है लड़का का नाम है पुल्लिंग। भवानी ई आ रहा है स्त्रीलिंग। एक खा रहा है स्त्रीलिंग। पर्वत, पर्वत हो गया पुल्लिंग। पर्वत क्या हो गया दोस्तों? पुल्लिंग। आगे देखिए हाथ का लिंग निर्णय था, शरीर का अंग के नाम पुल्लिंग। प्रार्थना स्त्रीलिंग। इलायची, इलायची ची ई आ रहा है स्त्रीलिंग। नक्षत्र का पुल्लिंग। पाठशाला का लिंग निर्णय शाला आ रहा है स्त्रीलिंग। आगे देखिए पुस्तक, पुस्तकालय, पुस्तकालय क्या होगा? पुल्लिंग। मछली, मछली स्त्रीलिंग। ऐसे भी मछली सजीव है तो पते चल रहा है मछली है स्त्रीलिंग। यमुना नदी का नाम क्या होगा? स्त्रीलिंग। नदी का नाम क्या होता है? स्त्रीलिंग। आगे देखिए उल्लास, उल्लास क्या है? पुल्लिंग। और शीशा क्या है? पुल्लिंग। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस तरह के वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन मंगलमय हो।